जय श्री हरि भक्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल आत्मा के सफर में। देखिए, एक सवाल आया है कि हमें दिव्य शक्तियां प्राप्त करनी है, अर्थात काफ़ी सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि उनके जीवन में ऐसा कुछ अद्भुत कार्य हो, अद्भुत ऊर्जा आए जिससे कि वे हर प्रकार की हर प्रकार के कार्य कर सकें। अब इससे ही जुड़े सिमिलर से क्वेश्चन आ रहे हैं, उनका मैं एक साथ जवाब देना चाहता हूँ। थोड़ा आप इसको बहुत अच्छे तरह से सुने और मैं इसको इतने सरल तरीके से समझाने वाला हूँ जिससे कि आप इसको अपने जीवन से जोड़ सकें। अब देखिए, दिव्य शक्तियाँ आना, जैसे कि काफ़ी लोग कहते हैं कि हमारे भीतर कुंडली जागरण क्यों नहीं होता, हम कुंडली जागरण करना चाहते हैं, हम वे दिव्य शक्तियाँ प्राप्त करना चाहते हैं जो हमारे यहाँ के साधु संतों ने, महात्माओं ने प्राप्त की है, स्थितियाँ प्राप्त की है, वैसे प्रभु को प्राप्त किया। देखिए, सबसे पहले एक, जब भी आपके मन के भीतर ऐसा भाव उत्पन्न हो कि आपको दिव्य शक्तियाँ चाहिए, तो सबसे प्रथम आपका एक प्रश्न उत्पन्न हो जाना चाहिए उसी समय कि भाई क्यों, जो आप अपने सामने इतना बड़ा लक्ष्य रखते हैं तो इसका सबसे पहला ही प्रश्न होना चाहिए कि ये क्यों प्राप्त हो और क्या इसके पीछे के इसके पीछे क्या होना चाहिए आपका मूल उद्देश्य। आज सोचिए, आपको वह शक्तियां मिल गई, मान लीजिए आपको शक्तियां मिल गई, अब आपका क्या कार्य होगा, ये दूसरा सवाल कि उसका प्रथम कदम क्या होना चाहिए। अगर आपको वे चीज मिल जाती है तो उसका प्रथम कदम क्या होना चाहिए। अब इसके आगे प्राप्त करना है आपको ये चीज, ये आपने ध्यान ध्यान से इस चीज को समझ लिया तो आपने इसका अनुमान लगा लिया कि अब इसको प्राप्त करने के पश्चात आपको क्या करना है, अब क्या दृष्टिकोण आपका रहता है, ये आप स्वयं जानते हैं। देखिए, मेरा इस पर ये मानना है, मेरा आपको ये दो चीज़ें बता दी कि पहले सर्वप्रथम अपने आप से सवाल कर ले कि भाई आपको ये प्राप्त करना है तो क्या इसके पीछे रहस्य है और क्या चीज़ आपको प्राप्त करनी है, ये चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए आपके, और प्रथम कदम क्या होना चाहिए। दूसरी चीज़, यानी एक तरह से ऐसा हो गया, ये सुपर ह्यूमन बनना चाहते हैं काफ़ी लोग कि नहीं कुछ ऐसा कर दें हम जिससे कि काफ़ी चीज़ें बदलाव कर सके हम संसार पे। देखिए, एक छोटा सा उदाहरण बताता हूँ, शायद आप अपने जीवन से रिलेट कर पाए। देखिए, एक हनुमान, हमारे सबसे बड़े भक्त श्री राम के हनुमान जी हुए। देखिए, सोचिए, आप थोड़ा मनन कीजिए इस बात का। अगर हनुमान जी को देखिए सब सिद्धियां प्राप्त हो चुकी थी बचपन में ही, सब सिद्धियां प्राप्त हो चुकी थी बचपन के भीतर ही, लेकिन अभी वे उद्दंड थे, बहुत बदमाश थे, काफ़ी सारी शरारतें थी, ना समझी थी, क्योंकि बचपन अवस्था में उतनी समझ नहीं होती है। अगर वे शक्तियां उनकी थी तो भीतर ही, लेकिन उनको अब अबोध कर दिया गया, उन शक्तियों के बारे में उनको भुला दिया गया कि एक समय पश्चात आपको ये स्वतः, जब तक आपके सामने वे लक्ष्य, बड़ा लक्ष्य नहीं आ जाता, जब तक आपको ये याद नहीं आने वाली। और आपको जब से कोई उसको समझाने की, यानी आपको उस चीज़ की याद दिलाने की कोशिश करेगा तो वे स्वतः आपके सामने उजागर हो जाएगी अपना आप ही। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि सब चीज़ें जो मटेरियल भगवान भगवान ने आपको इस बॉडी में देना चाहिए था ना, वो आपके भीतर पड़ा हुआ है अभी, है ना। जो भी चीज़ है आपके भीतर सात चक्र है, सब ऊर्जाएं उनके भीतर लॉक है एक तरह से, वो अनलॉक है अभी, अनलॉक है, सब चीज़ें हैं जरूर मगर अनलॉक है वह चीज़ है। क्योंकि अब देखिए अभी क्या हुआ कि समस्या ये है कि अभी उस पर कार्य नहीं किया गया। अब आप प्राप्त तो बहुत बड़ी चीज़ें करना चाहते हैं। अब देखिए सबसे बड़ा उद्देश्य इसके पीछे होता है भगवान प्राप्ति। सबसे बड़ा लक्ष्य होता है कि भगवान प्राप्ति के अंतिम समय में कैसे भी प्रभु मिल जाए, और जो चाहता है कि भाई जीवित अवस्था में रहकर भी ये कार्य हो, तो उसके लिए काफ़ी तपस्या, काफ़ी साधना, काफ़ी इस अहंकार को जलाना पड़ेगा आपको। हकीकत की बात यही है कि जो साक्षात्कार वर्तमान समय में करना चाहते जीव जीवित अवस्था में अपने आप को एक तरह से जलाना पड़ेगा। अपना आप को जलाने का मतलब ये हुआ, जो मन आपको इतने सालों तक गलतियां गलतियों पे गलती कराते आया है, जो आपके छोटे छोटे लक्ष्यों को भी नहीं पूरा होने दिया है इसने, उस चीज को मारना पड़ेगा आपको, भस्म करना पड़ेगा अपने अहंकार को, अपने काम क्रोध आलस्य को, जितने भी आपके भीतर विकार है। अब एक बहुत अच्छी चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप बहुत अच्छे से समझ सको तो। देखिए, आप अपने घर से 10 किलोमीटर दूर आ चुके हैं, इस चीज को ध्यान से सुने। आप अपने घर से 10 किलोमीटर दूर आ चुके, अब आपको घर वापस जाना है, है ना। अब आपको घर वापस जाना है, मार्ग, अब आपको मार्ग भी पता है कि कैसे जाना है। अब आपने क्या किया, दो तीन चीजें मैं आपको आवश्यक रूप से बता रहा हूँ। पैदल जाएंगे तो काफ़ी लंबा समय लगेगा, साइकिल पे जाएंगे तो और कम समय लगेगा, मोटरसाइकिल पे जाएंगे तो और कम समय लगेगा, और गाड़ी में जाएंगे तो बहुत जल्दी पहुंचेंगे। और उससे भी तेज जो संसाधन आप पकड़ेंगे वो आप उतना ही जल्दी पहुंचेंगे। अर्थात आप ये स्वयं पर निर्भर होता है कि आप किस साधन का उपलब्ध, किस साधन पर जाना चाहते हैं। और जाना तो उसी मार्ग से पड़ेगा आपको, जाना तो उतनी, यानी दूरी तो उतनी ही तय करनी पड़ेगी आपको। ये सत्य है कि आपको 10 किलोमीटर ही तय करना पड़ेगा।
तो ये चीज आप समझे, इसको मैं रिलेट कर रहा हूं आपके स्वयं के जीवन से। जाना तो अब आ तो गए यहाँ पर संसार में, है ना, अब जाना वापस वही है। अब ये जो साधन मैंने आपको बताया एक तरह से वो गुरु है। अगर आप चाहें तो खुद नाम जप के द्वारा आप स्वयं जा सकते हैं, ठीक है, समय लगेगा क्योंकि दिशा निर्देश मार्ग मा, मार्ग निर्देशन अभी पूर्ण रूप से किसी ने किया नहीं। अगर गुरु पकड़ लेते हैं तो वो रफ्तार तेज हो जाएगी वहां तक जाने की, है ना। ये चीज आप ध्यान रखें, अगर आप गुरु पकड़ते हैं तो वहां तक जाने की रफ्तार तेज हो जाएगी। अब समस्या उत्पन्न कहाँ होती है, सबसे बड़ी बात, जिसको गुरु भी मिल चुका है, सब कार्य हो चुके हैं, अब भी गड़बड़ कहाँ कर रहे हैं? केवल एक जगह आप में गड़बड़ कर रहे हैं। जब एक गुरु ने आपको उपहार दे दिया, जो वाणी दे दी, उसका अनुपालन पूर्ण रूप से नहीं हो पा रहा है। त्रुटि सिर्फ और सिर्फ आपके द्वारा हो रही है और किसी के द्वारा। यानी आप इस चीज को ध्यान रखें, केवल और केवल त्रुटि आपके द्वारा हो रही है। अगर कोई इस चीज को मनन कर ले, अब देखिए जिसके पास गुरु नहीं है वे सवाल उत्पन्न करेंगे, अब हम क्या करें। देखिए वहां पर ये चीज नहीं है कि आपको नहीं मिलेगा, मिलेंगे हंड्रेड एंड वन परसेंट। अगर आप उस मार्ग में लग जाते हैं प्रभु को पाने के लिए, उस मार्ग आपको पता भी चल गया है कि भाई ये कुंजी है इस मार्ग पर पहुंचने की, है ना, तो उस चीज को आप करने लगे, करने लगे, करने लगे, भगवान अपने आप आपको मार्ग दिखाएगा, आपको स्वयं परमेश्वर गुरु प्रदत्त प्रदत्त करेंगे परमात्मा, उसी रूप में आकर आपको स्वयं गुरु बनेंगे, आपको मार्ग बता के चले जाएंगे वे। अर्थात आपको यही करना है कि निरंतर उस चीज, उस कार्य, वे कार्य कौन कर रहा है इस संसार में, करोड़ों की भीड़ है इस संसार में, काफी लोगों को गुरु अर्चित है, काफी लोगों को दिव्य शक्तियां भी प्राप्त है, लेकिन क्या वे दिव्य शक्तियां अभी तक वहां तक उनको ले जा पाई है जहां पर उनको जाना चाहिए था? और क्या गुरु मंत्र आपको ले जा सकता है वहां तक? केवल केवल कमी यहाँ पर है कि वे अभ्यास नहीं कर रहे हैं। नाम जब आपको वहां तक ले जा सकता है, केवल और केवल कमी है कि अभ्यास की कमी है, बहुत कमी है। अभ्यास करें। और कुछ एक मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ जो आप अच्छे तरह से समझ पाए या नहीं समझ पाए। देखिए काफ़ी लोग ऐसे हैं कि सांसारिक सुख के साथ चाहते हैं कि भगवत प्राप्ति हो जाए, ये सबका मन की भावना है कि संसारिक सुख चाहते हैं हमें और उसके साथ ही भगवत प्राप्ति हो जाए। तो ऐसा संभव है क्या? देखिए संभव जरूर है, लेकिन आपको उस पर कार्यरत रहना पड़ेगा। दोनों ही अवस्थाओं में आपको कार्य करना ही पड़ेगा। आपको भगवान भी चाहिए तो पर, परमात्मा भी चाहिए, वो आप कार्य नहीं करते हैं तो ऐसा नहीं चलने वाला। आपको गृहस्थी में रहते हुए वे स्वाभाविक रूप से कार्य करते हुए परमेश्वर तक पहुंचा जा सकता है। ये मार्ग बहुत सरल है।
जटिलता वहां उत्पन्न हो जाती है जब मस्तिष्क एक ऐसे विचारों में भाव उत्पन्न करके ऐसे मार्ग भटकाने लगता है, तब आप क्या उलझ जाते हैं। तर्क वितर्क की इस दुनिया में आप स्वयं के साथ उलझ जाते हैं। तो आपको पहले सुलझना होगा स्वयं के, सुलझे अंदर से कि करना क्या है। जब आपको लक्ष्य बिल्कुल सटीकता से साफ तरीके से दिखने लग जाएगा, तब आप इस चीज को मान के चले कि हाँ बिल्कुल सरल तरीके से आप वहां तक पहुंच सकते हैं। अब एक चीज बहुत मैं अच्छी बताने वाला हूं। सर्वप्रथम दिव्य शक्तियों के बारे में मैंने आपको बताया, वे ध्यान से सुने। दिव्य शक्तियों का आपको प्राप्त होने, आप चाह रहे हैं मुझको ये होने लग जाए, मेरे आगे चक्र में स्पंदन होने लग जाए, ये होने भीतर एक वजह। देखिए आपके भीतर सब चीजें हैं, सब मटेरियल जो सामग्री आपको चाहिए वो भीतर है। चिंता ना करें कि नहीं वो आपके भीतर नहीं, जितने भी मनुष्य बने हुए सबके भीतर वे चीजें हैं, लेकिन और लेकिन अभ्यास की कमी है। इस कारण से मन में भाई व्यंग उत्पन्न हो रहे, द्विधाएं उत्पन्न हो रही कि क्यों नहीं। अभ्यास करेंगे तो सब चीजें मिलती है संसार में। केवल केवल एक चीज पकड़ के चलनी है, अन्य और मार्गों पर नहीं। जो मार्ग आपको बता दिया गया उस चीज को पकड़ के चले, निसंदेह आपको वे चीज सत्य प्राप्त होगी। और एक चीज मैं बहुत सुंदर बताने वाला हूं, आप, आप में से जितने भी लोग अभी वृद्धावस्था में आ चुके हैं, वृद्धावस्था में आ चुके हैं और ऐसी स्थिति उत्पन्न हो चुकी है, आपको स्वयं को पता है कि अब एक ज़्यादा लंबा समय नहीं रहने वाला है, उनके लिए एक गोल्डन चांस है, एक तरह से बहुत ही सुनहरा अवसर है आपके पास परमात्मा के पास जाने का, भगवान से मिलने का। हाथ जोड़ के पहले तो प्रभु से माफ़ी मांग ले, अंतिम, अंतिम रूप से माफ़ी मांग ले आप कि प्रभु जितने भी मैंने जीवन में कार्य किए हैं, जैसे भी हुए, अच्छे हुए चाहे बुरे हुए, मैं आपको सभी कार्य के रूप से मैं माफ़ी मांग रहा हूँ। जितने भी कार्य आपसे हुए माफ़ी मांगता हूँ। और जितने भी मेरे, मेरे द्वारा दैहिक रूप से जो भी कार्य हुए वो मैं स्वयं आपके चरणों में समर्पित करता हूँ। अब आप हो गए यहाँ से न्यूट्रल, बिल्कुल खाली, बिल्कुल खाली मटेरियल, जैसे कि आप जन्मे थे उसी प्रकार से। ना तो आपके भीतर सुख है, ना दुख है, ना किसी चीज़ को पाना है, ना किसी चीज़ को त्यागना है, किसी चीज़ का आपको भय नहीं। आप भय निर्भय हो गए आप, है ना। अब कुछ पाना नहीं है, जाना एक ही चीज़ है, जैसे जहाँ से आए थे वहां पर वापस जाना है। अब ऐसी स्थिति में क्या करना आपको, केवल केवल प्रभु का नाम पकड़ के रखे।
वो दृढ़ता से उस चीज को करने लग जाए, बहुत ही दृढ़ता से आप इस चीज को करने लगे, क्योंकि उम्र के साथ नाम में परिपक्वता आती है, वे बूढ़ा नहीं होता है। शरीर बूढ़ा हो जाएगा उम्र के साथ, लेकिन नाम में और विश्वास में परिपक्वता आनी चाहिए। जैसे कि आप छोटे थे पहले, प्रभु के नाम में विश्वास कम था, धीरे धीरे अवस्थाएं बढ़ती रही बढ़ती रही, प्रभु के नाम में बल आता रहा, बाल बल आता रहा, विश्वास बढ़ता रहा। विश्वास में दृढ़ता आती समय आने के बाद, वे परिपक्व होता है, निष्ठा बढ़ने लगती प्रभु में। इसलिए इस चीज़ का आप आवश्यक रूप से ध्यान रखें, प्रभु के नाम में कभी कमी ना रखें, हमेशा उस पर अभ्यास करते रहें, निरंतरता से चेष्टाएं करते रहे प्रभु से मिलने की, तरह तरह से हर जगह हर जगह आप नाम जप करें, हर जगह आप नाम जप करें। अब ये सोचे नहीं कि भाई आपको ना के नाम जप करना है, हाथ धो के नाम जप करना है, या फिर खाना खा के नाम जप करना है, चाहे अपने कपड़े पहन के करना है, ऐसे करना है वैसे करना। अब अन, इसका इस चीज़ का अनु, अनुमान लगाना आप छोड़ दें। अब ऐसी अवस्था नहीं। अगर आप ऐसी अवस्था ये सब भाव करके रखेंगे, अब तो हर समय ही करना है भाई, कैसे? क्योंकि अब लिमिटेड एडिशन मिल गया। सोचिए आपके पास बहुत कम समय बचा है, आपको भाई किसी भविष्यवाणी ने, कोई विख्यात आदमी ने कह दिया कि पांच दिनों के भीतर आपकी मृत्यु होने वाली है, और उसके भाई अनु, अनुयायी बहुत बहुत बड़े, पांच दिनों के भीतर आपकी मृत्यु है निश्चित, पांचवें दिन, आज आज के पांचवें दिन बारह बजे आपकी मृत्यु हो जाएगी। ऐसी अवस्था में क्या करता है, सजग हो जाता आदमी। अब भाई पहले बात वो क्या करता है, सुविधाएं ढूंढता है अपने परिवार वालों के लिए, जितना हो सके उतना धन अर्जित करने की सोचेगा, कोई कोई क्या सोचेगा, तरह तरह के भाव विचार। मेरा मानना यह है कि अब आपके पास समय अंतिम समय, अंतिम विकल्प है। अब आप के पास अब इतना समय नहीं बचा है कि आप भाई सुबह जल्दी उठें, उतना जल्दी करें। आप जब भी नींद खुल रही है आपकी, बहुत कम समय, और जितना अवसर आपको प्राप्त है उसका हंड्रेड एंड वन परसेंट आप देने की कोशिश करें। हर समय प्रभु के नाम को जपना ना छोड़े, हर समय ध्यान रखें। अब चाहे आपको माला ले, लेनी पड़े तो लेके रखें, चाहे आप काउंटर मशीन लेकर रखें, उसका जप करते रहें, निरंतरता से अभ्यास करें। अब आपको पंद्रह जैसे कि पचास हजार बार दिन में करना पड़े तो करें भाई, करना तो है। अब आपको पता चल चुका है कि अब जाना, ये देह शरीर अब छूटने वाला है। वह ऐसी अवस्था में आपको केवल और केवल परमात्मा का ध्यान करना चाहिए और किसी भी चीज़ का आपको अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसलिए निरंतरता अब आपके मस्तिष्क में बैठ जानी चाहिए। प्रभु के नाम का स्मरण निरंतरता से होना आवश्यक है, अन्यथा इस मार्ग में कुछ नहीं मिलने वाला आपको। और किसी और किसी चीज़ को आप अगर अपने भाव में, विचार में लाते हैं संसारिक चीज़ों को, तो आप भटक जाएंगे, वापस वापस भटक जाएंगे। आप पता नहीं किस, अब ये अवसर वापस पता नहीं कितने युगों बाद आपको मिलेगा, ये चीज़ आप सोच के रखें। अर्थात आपको प्रभु के नाम का स्मरण कर लेना चाहिए निरंतरता से, निरंतरता से करते रहे, करते रहे, करते रहे। प्राण जब भी छूट जाते हैं मनुष्य के, ये मान के चलिए, जब मुख पर नाम रहता है तो निसंदेह ये संकोच ना करे कि आप अब गलत जगह गए होंगे। बिल्कुल सही सही जगह आपके, जहाँ पर आपको दिस, जहाँ से आप आए थे वहीं पे जाएंगे। इस चीज़ का आप दृढ़ विश्वास के साथ आप निर्णय कर ले और आपको ये अवश्य महसूस कर लेना चाहिए। और जो ऐसा चाहता है कि भाई जो मृत्यु से पहले ये चीज़ मिल जाए, कि हमको मृत्यु से पहले हो जाए या भास दिव्य इन नेत्रों से प्रभु के दर्शन हो जाए, तो अब इसके पीछे क्या कार्य करें? देखिए, इसके पीछे भाई मैंने आपको पहले ही बता दिया है, बहुत आपको जलना पड़ेगा इसके लिए। आपको जलने का मतलब ये नहीं आपको भाई आपके शरीर पर कुछ पेट्रोल डाल के आपको जलाना है, ऐसा कुछ नहीं। आपको जलना पड़ेगा, जलाना पड़ेगा आपके भीतर, आपके भीतर बैठे मैं अहंकार को जलाना पड़ेगा, आपके क्रोध को, आपके आलस्य को, आपके विकारों को पूर्ण रूप से जलाना पड़ेगा। और बहुत साधना, प्रभु पर निष्ठा रखनी पड़ेगी, बहुत अटूट निष्ठा रखनी पड़ेगी। अगर विश्वास परिपक्व हो गया तो निसंदेह आपके सामने साक्षात्कार हो जाएगा। किस प्रकार से? जैसे कि मीराबाई को विष का प्याला पिलाया गया था। अब ये, अब विष का प्याला ऐसे थोड़ी कह के पिलाए कि ये विष है पी लो आप, ये जहर है पी लो, ऐसे थोड़ी। ऐसे अगर कोई कह के पिलाएगा तो कौन पिएगा? कोई नहीं पिएगा। उसको ये कह के पिलाया गया कि ये प्रभु ठाकुर जी का प्रसाद, इसको पी लो। अब इतना दृढ़ विश्वास और प्रभु ठाकुर जी का प्रसाद लिया, मुख पे लगाया और पूरा प्रसाद, पूरा प्याला पी गए वे, जो भी जल चरणामृत था कुछ भी। अब अब देखिए प्रभु का चमत्कार देखिए, इतना बहुत वह जहर भी इतना खतरनाक था कि उसको कोई एक घूंट पीते ही आदमी मृत्यु मृत्यु के पास पहुंच जाए, इतना खतरनाक वह जहर था। लेकिन मृत्यु नहीं है, क्यों? दृढ़ विश्वास, जहर, विश्वास ने जहर को काट दिया। प्रभु का विश्वास इतना अधिक था, दृढ़ था कि उस जहर को काट दिया उस विश्वास ने। आपके विश्वास में अगर दृढ़ता आ गई, निष्ठा, पूर्ण विश्वास हो गया, बिल्कुल दृढ़ हो गया आपका विश्वास, तो मान के रखिए आप में इतना विश्वास आ जाना चाहिए कि प्रभु के व्यक्ति कि आपका पूरा जीवन उन पर समर्पित होना चाहिए। आपको महसूस हो जाना चाहिए कि जो भी परिस्थिति उत्पन्न हुई है प्रभु का आशीर्वाद है, जो भी आपको मिला है वर्तमान समय में प्रभु के आशीर्वाद स्वरूप मिला, और जो भी आपको आगे मिलने वाला है प्रभु के आशीर्वाद स्वरूप मिलने वाला है। काफ़ी सारे ऐसे उदाहरण हैं जो जिन्होंने अपने संपूर्ण जीवन प्रभु की भक्ति में लगा दिया। आपको भी इसी प्रकार से उसका अनुपालन करना है, पालन करते रहे, अपने जीवन में अभ्यास करते रहें, चेष्टाएं करते रहें। अंतिम रूप से आपको वही चीज़ मिलने मिलेगी जो आपके दृढ़ विश्वास मन में रहेगा। अगर एक चीज़ और बता देता हूँ, इसमें मेल बिल्कुल ना आने दे, हृदय स्थल में विश्वास की कमी ना आने दे। अब मृत्यु पश्चात क्या होता है कि कभी काफ़ी लोगों के भीतर कुछ शंकाएं उत्पन्न होती है, कुछ विचार उत्पन्न रह जाता है कि भाई मेरे बच्चे का विवाह नहीं हो रहा, वो ये चीज़ है, उनको घर नहीं मिला, नौकरी नहीं मिला, ऐसी चीज़ें अगर आपके मन में मेल रह गया संसारिक चीज़ों से जुड़ा हुआ, तो वो है जैसा का जैसा जाएगा। भाई मृत्यु पश्चात तो वह मटेरियल है जैसा जो आपके पास अंतिम समय में आपने जपा था वैसे ही तो दिखेगा कि भाई ये अंतिम समय में ये इच्छा रही थी, तो वैसा का वैसा ही होगा आपके साथ। इसलिए ये चीज़ जितना हो सके अपने पात्र को खाली और शुद्ध रखें। उसमें केवल और केवल उस पात्र में, यानी एक थाली है जिसमें आ, आप एक थाली के अंदर उस परमेश्वर को बिठा कर रखें, उसकी प्रतिमा को बिठा कर रखें, जैसा आप रखेंगे वैसा ही आपकी सदगति होगी। इसलिए निरंतरता से अभ्यास में बिल्कुल कमी नहीं होनी चाहिए। आपको मैंने यही चीज़ बारंबार कही है कि अभ्यास में कमी ना रखें। मन और बुद्धि इतनी तीक्ष्ण है, आपको इस मार्ग में भटकाने की बहुत कोशिश करनी। आपको किसी से युद्ध नहीं करना है, कोई भी आपका बाहरी रूप से दुश्मन नहीं है, आपका दुश्मन आपके स्वयं के भीतर बैठा हो। अगर आप उस पर विजय प्राप्त करते हैं तो निसंदेह आप विश्वास माने कि आपको ये बिल्कुल सहज रूप से प्राप्त होती चीज़ें, ये चीज़ बिल्कुल सहज है। लेकिन लड़ना किससे? स्वयं से, स्वयं के भीतर बैठे हुए ये कितने बड़े विशाल, बहुत विशाल मन, बहुत विशाल है। मन विशाल क्यों है? क्योंकि पल भर में ये कहाँ से कहाँ जा सकता है। आप ये चीज़ को आप ध्यान से सुने। इसलिए आपको किसी से युद्ध नहीं करना, स्वयं से युद्ध करना पड़ेगा। जब इस युद्ध में आपकी विजय होगी तो मान के रखिए आपको बिल्कुल सुलभ है परमात्मा, बिल्कुल सुलभ है। अब मैं यहीं पर आज्ञा चाहता हूँ, आपको अगर ये video अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आत्मा का सफर, आपको किस विषय पर जानकारी चाहिए ये भी हमको अगले अवसर में ज़रूर बताएं कमेंट के माध्यम से, ताकि हम आपके भाई मन में उठ रहे काफ़ी भाव विचार आशंकाओं को दूर कर सके। जितना हो सके हम कोशिश करते हैं। तो आप ज़रूर बताएं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आत्मा का सफ़र मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।